Hello everyone, welcome to NCERT History and Social Science. Today we will discuss a very very important topic of medieval period that is the making of manuscripts or the chronicles. आज के इस वीडियो में हम क्रॉनिकल बनाने की प्रोसेस या फिर मैन्युस्क्रिप्ट को किस तरह Mughal Court में बनाया जाता था वो डिस्कस करेंगे। मुगल दरबार में पांडुलिपियाँ, इतिवृत्त किस प्रकार ये तैयार किए जाते थे, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज के इस important question the making of manuscript और क्रॉनिकल प्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। Don't forget to like, comment, share and subscribe to my channel. तो मैन्युस्क्रिप्ट्स और Chronicles, सबसे पहले इस टर्म को समझते हैं, ये होता क्या है। A written record of historical events describing them in the order in which they happened is chronicle. बहुत सिंपल सी, बहुत अच्छी सी बात है कि ऐतिहासिक घटनाओं का काल कालानुक्रमित लिखित ब्यौरा इतिवृत्त कहलाता है। कोई भी इतिहास में घटित घटना है उसका रिटर्न रिकॉर्ड जो होता है वो अकॉर्डिंग टू द ऑर्डर होता है, सीक्वेंशियली जो आ, होता है उसे इतिवृत्त कहा जाता है। डे टू डे रिकॉर्ड जिसको कह सकते हैं, डेट वाइज जो रिकॉर्ड होता है हिस्टोरिकल इवेंट्स का, that is called chronicle. In the Mughal period all the books were manuscripts meaning hand written accounts. ठीक है, मुगल पीरियड में ऐसे बहुत सारे Chronicles लिखे गए थे जिसमें राजा महाराजाओं की डे टू डे की घटनाओं को या महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाओं को सीक्वेंस में लिखा जाता था, रिकॉर्ड किया जाता था। और जितने भी ये मुगल पीरियड के Chronicles मिलते हैं वो सारे के सारे हैंड रिटन मिलते हैं, जिन्हें कि मैन्युस्क्रिप्ट या पांडुलिपि कहा जाता है। हस्तलिखित जो है सभी पुस्तकें थी मुगल काल की, जिन्हें इतिवृत्त हम कहते हैं। बाबरनामा, अकबरनामा, जहांगीरनामा, हुमायूंनामा, बादशाहनामा और आलमगीरनामा, ये जो छह प्रमुख हम इतिवृत्त या Chronicles इनको कहते हैं, ये सारे के सारे क्या हैं? ये सब के सब पांडुलिपि यानी हाथों से लिखी गई है। They are important source for studying the empire and courts. और जितने भी ये मुगल Chronicles या इतिवृत्त हैं, ये हमें मुगल काल के दरबार और मुगल शासकों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारियाँ उपलब्ध कराते हैं। इति इसलिए इतिवृत्त मुगल इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण स्रोत माने जाते हैं। ठीक है, तो Chronicles और इतिवृत्त से रिलेटेड ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ थी। अब Chronicles जो हैं वो तैयार कैसे किए जाते हैं, how they were prepared, पांडुलिपियाँ कैसे बनती थी Mughal Court में। तो the centre of manuscript production was the imperial किताबखाना। मुगलों ने इसके लिए एक विशेष प्रकार की बिल्डिंग, एक ऑफिस बना रखा था जिसे किताबखाना कहा जाता था। पांडुलिपि निर्माण का केंद्र शाही किताबखाना था, जिसको हम scriptorium भी कहते हैं। तो scriptorium में ये पुस्तकें तैयार कराई जाती थी, इतिवृत्त निर्माण का कार्य होता था।
Uh, it was a scriptorium means a place where the empire's collection of scripts were kept and new manuscripts were produced. तो यह एक Scriptorium था जिसका अर्थ है एक ऐसी जगह जहाँ साम्राज्य की लिपियों का संग्रह रखा जाता था और नई पांडुलिपियाँ तैयार की जाती थी। तो किताब खाना क्या था एक्चुअली? एक संग्रह घर था जहाँ पर सभी तरह की जो पुरानी पुस्तकें थी, पांडुलिपियाँ थी, उनको संग्रहित भी रखा जाता था और नई पांडुलिपियाँ भी तैयार यहीं पर की जाती थी। ठीक है, तो किताब खाना लाइब्रेरी की तरह भी था और जहाँ पर नई पुस्तकें भी तैयार की जाती थी। ठीक है, तो किताब खाना मीन्स Scriptorium, ये आपको याद रखना है। फिर the creation of manuscript is in kitab khana involve a number of person. किताब खाने में मैन्युस्क्रिप्ट बनाने या पांडुलिपियाँ तैयार करने की प्रक्रिया में बहुत सारे व्यक्ति शामिल होते थे, यानी बहुत सारे लोगों के कार्यों से मिलकर जो है ये इतिवृत्त या Chronicles तैयार किए जाते थे। The paper makers were needed to prepare folios of the manuscripts. सबसे पहले तो बात करते हैं कि इसके लिए कागज़ तैयार करने वाले जो है पेपर मेकर्स होते थे, वो पेपर मेकर्स कागज़ों की जिल्द तैयार करते थे, मतलब वॉल्यूम के वॉल्यूम तैयार करते थे, जिन पर जो है हमारे जो स्क्राइब्स हैं या फिर जो राइटर्स होते थे वो अपनी जो भी सूचना उस पर लिखना चाहते थे, रिकॉर्ड्स को लिखना चाहते थे, उन पेपर्स पर लिखते थे। तो सबसे पहले जो थे पेपर मेकर्स होते थे। ठीक है, अब उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट जो थे वो थे from the paper maker it was sent to the scribe और calligraphers to copy the text while the scribe were writing he was leaving space for painting. फिर पेपर मेकर से वो पेपर जाते हैं स्क्राइब या कैलीग्राफर्स के पास। कैलीग्राफर्स या स्क्राइब का मतलब सुलेखक, लिखने वाले लोग, उनके पास ये जाते थे जिनकी हैंड राइटिंग बहुत अच्छी होती थी। हम सभी जानते हैं कि मुगल जो Chronicles है वो पर्शियन स्क्रिप्ट में लिखे जाते थे, फारसी भाषा में लिखे जाते थे, और फारसी भाषा में जो नस्तलिक एक कैलीग्राफी थी जो अकबर की फेवरेट थी, उस नस्तलिक कैलीग्राफी में लिखा जाता था, जिसमें बहुत ज़्यादा हॉरिजॉन्टल स्ट्रोक्स जो है वो यूज़ किए जाते थे, बहुत ही डिज़ाइनिंग वाली ये होती थी, और इस तरह का डिज़ाइनिंग लिखने का काम जो है वो कैलीग्राफर्स के द्वारा कराया जाता था। मुगल दरबार में ऐसे बहुत सारे कैलीग्राफर्स इन किताब खानों में होते थे जो ये लिखने का काम करते थे, और लिखते समय इस बात का ध्यान रखा जाता था कि उस पेपर पर पूरे भाग पर न लिखकर उसके साइड के चारों तरफ का एरिया जो है वो पेंटिंग्स के लिए, डिज़ाइंस के लिए छोड़ दिया जाता था। ठीक है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ थी, कैलीग्राफर्स लिखते थे और उसके बाद पेंटिंग के लिए स्पेस भी छोड़ा जाता था। From the scribe it was sent to the gliders to illuminate the pages and then the painter was illustrating the scenes. Uh, scribe के बाद ये जो लिखी हुई चीज़ है वो जाती थी ग्लाइडर्स के पास। ग्लाइडर्स यानी वो जो चमकाने वाले, हाईलाइट करने वाले, वो महत्वपूर्ण दिनांकों, महत्वपूर्ण घटनाओं को पेपर में गोल्ड या सिल्वर से शाइनिंग की जाती थी, उन्हें ग्लाइड किया जाता था, इल्यूमिनेट किया जाता था ताकि वो ज़्यादा जो है हाईलाइट हो सके। और उसके बाद ग्लाइडिंग का काम होने के बाद वही जो मैन्युस्क्रिप्ट है वो पेंटर्स के पास जाती थी, जहाँ पेंटर्स उन्हें जहाँ पेंटर्स उन पर पेंटिंग का काम करते थे। चित्रकार विभिन्न तरह के चित्र जो है राजा के जन्म से रिलेटेड या उनके पारिवारिक दृश्य जो होते थे, युद्ध के सीन होते थे, विवाह के दृश्य होते थे, दरबार के दृश्य होते थे, वो सब चित्र जो है विभिन्न प्रकार के बहुत ही फाइन पेंटर्स के द्वारा बनाए जाते थे। और उन स्क्राइब्स जो है बीच बीच में ऐसे पेजेस छोड़ा करते थे जहाँ पर ये पेंटर्स पेंटिंग करते थे। एक एक Chronicles में लगभग डेढ़ सौ के आसपास जो है फुल पेज या हाफ पेजेस पेंटिंग्स देखने को मिलती है। तो ये सब पेंटर्स के द्वारा की जाती है। At last the book binder was gathering the individual folios and set them within the ornamental covers. और अंत में बुक बाइंडर अलग अलग जो भी फोलियोज या जिल्द होते थे उनको इकट्ठा करके उन्हें सजावटी कवर के भीतर सेट कर देता था और इस तरह से वो जो पूरा पांडुलिपि है वो तैयार हो जाता था और उसको फिर मुग़ल सम्राट को प्रस्तुत किया जाता था। और बहुत ही शानदार भव्य दरबार में इन पांडुलिपियों को सम्राट के समक्ष प्रस्तुत किया जाता था। तो इस तरह से मुगल दरबार में पांडुलिपियाँ तैयार की जाती थी। ये यहाँ पर हम वो लिपि है जिसमें फारसी की जो नस्लीक और विभिन्न तरह की लिपियाँ हैं जिसमें ये तैयार की जाती थी वो देख सकते हैं। यहाँ पर हम विभिन्न जो कामकाज है किताब खाना में, scriptorium में जो किया जाता है वो देख सकते हैं। ये वो पेजेस हैं जिस पर जो है क्या है बीच के स्पेस पर लिखा जाता है और साइड में जो स्पेस है वहाँ पर डिज़ाइनिंग वर्क है वो किया जाता था। तो वो सब के लिए स्पेस छोड़ी जाती थी, वो इस तरह से होते थे। और ये यहाँ पर जो है विभिन्न तरह के लोग जो scriptorium या किताब खाना में होते थे वो आपस में जो है कोऑर्डिनेट करके ये लिखने और इस तरह का इतिवृत्त या Chronicles को तैयार करने का कार्य पूर्ण करते थे। तो इस तरह से Mughal Court में पेपर मेकर से स्क्राइब के पास, स्क्राइब से फिर कैलीग्राफर्स और ये लोग रखते थे, फिर ग्लाइडर्स के पास, ग्लाइडर्स से पेंटर्स के पास और पेंटर्स से फिर लास्ट में बुक बाइंडर्स के पास इन बुक जाती थी और इस तरह से Chronicles तैयार किए जाते थे। आशा है आपको ये वीडियो बहुत उपयोगी रहा होगा, समझ में आया होगा कि किस तरह से Mughal Court में Chronicles तैयार किए जाते थे। तो don't forget to like, comment, share and subscribe to my channel. Channel subscribe करना मत भूलिएगा, देखना मत भूलिएगा। ऐसे ही यूजफुल वीडियो के साथ मैं आगे भी प्रस्तुत होता रहूँगा। तब तक के लिए good bye, have a nice day.